अपने गाह में जो तेतिस या पैतिस मंदर लगभग बने हुए हैं कुछ बन भी रहें जीवनों धार हो रहा है उनका मतलब यह था कि मनस्थिराण इति मंदरा जहां पर मन हमारा इस्थिर हो जाए लग जाए जो भवार के गुंबज बनते हैं उन गुंबज में उंकार जब ओम दीर उस्वां से लेकर के ओम कहा जाता है तो बहुत देर तक वापसी यानि उनकार की धुन सुनाई पड़ती है जो हमारे अंतास्तर को पवित्र करती है तो इसी आधार पर यह मंदर बनाए गए सब्से प्राचीन गाउं के पहले 18 सह में लगवग संबत 18 संत्रा से 17 में लगवग मंदर निर्वान होँ तो पहले मन्द्री के इस प्रकार से कई लोग गाउँ इस प्रकार से मंदिर का निर्मान किया कुछ लोग इस भाव़ों से कि अपने सुद्ध कमाई का जो धन होता है उस्में से दसांस निकाल कर रखते थे जैसे collaborating रुपया किसी कियाम दनी हुई तो सौ रुपय वो भवान के निमेते खाते में रखे जाते थे फिर अंत में जब एकठा हो जाता था तो मंदिर का निर्वान वो करते थे लोगों का कहना है यहां पर ऐसे से विद्वान हुए जो प्रजा साहिब लोने सिंखे भी पंडित रहे लोने सिंखे गुरू रहे यह यहां पर लगभग मंदिर 35 के करीब है इससे सिद्वी यह होता है कि मंदिरों का गाउं है और यहां के कहांवालों करें मंदिर दूर दूर तक मंदिर बनवाय इसीलापूर का मंदिर एक इधर गाउं के लक्षिन में ख्लेशoureनृ वह मंदिर अन्य जगा ला Tagagsetzt करी मंदिर को थे बनूआते रहें दो सोवर्स पराना धाइन सोवर्स पराना कुछ तो मंदुर इसे इनको कोई जानते ही नहीं है कि ये कब बना किसने बनुआया पिसे कोड़ोस में ही हमारे गाउं का ही मजरा है मूड़ा वहां जंगलीनाथ धाम है उसका तो कोई जानते ही नहीं कब का मंदुर बनाया किसने बनुआया है और शीवलिंग की लोग कहते हैं इसको सोचा गया तक दूसरी जगे परफाया जाए जिते खोदा गया उतते ही नीचे शीवलिंग चोणी होती चली गई कि संख कपाल लसे करमे और दूसरे चक्र तसूल समारे शंकर भिष्क भगवान के अस्त्र सस्त्र उनका वरणन है स्वयम समझेले संख कपाल लसे करमे और दूसरे चक्र तसूल समारे और मनि मुंडन माल गले बिलसे और दसाओ दिसिमाने जितेज पसारे राधिका पार्वती दिशिबाम औं सबै जग नाशन-पालन वारे गरूलगज ओव्रशभध्वज जी हर यह नहीं हर हर किर्थन समाज का पुरो दिख्दर्शन तस्तामुना है यानि गरुरद्धज जिन भगवान का गरुड़ वाहन और व्रशवद्धज यानि नंदी भगवान तो ये हरीहर भगवान का स्वोप रहा है